बाई दूसरी और अखिल भारतिय सफाई कर्मचारी कल्यार संग के बैनर तले सफाई कर्मचारियों ने दुर्ग निगम कार्याले का खेराव किया अपनी साथ सुत्रिय मांगो को लेकर जमकर नारे बाज़ की नगरपालिक निगम दुर्ग में कारेरत प्लेस्मेंट कर्मचारी एवं MCC कर्मचारियों के वानशित अधिकार के साथ अपनी साथ सुत्रि मांगो को लेकर मंगलवार को अखिल भारतिय सफाई कर्मचारी कर्यान संग के बैनर तले सफाई कर्मचारियों ने निगम परिसर का घेराव किया बड़ी संख्या में पहुँचे सक्वभाई कर्मियों ने अपनी मांगों को लेकर नारेबाजी करते हुए अपना आक्रोश जताया गौर्दलब है कि नेगरपालिक निगम दुरुक में कारेरत प्लेस्मेंट एवं MCC कर्मचारियों के समस्याओं से संगठन के माध्यम से एवं कर्मचारियों के द्वारा लगातार अवगत किया जाता रहा है बावजूद इसके अब तक कोई समधान नहीं किया गया है जिससे नाराज कर्मचारियों ने अपनी सास सुत्री मांग निगमायुक्त हरेश मंडावी के नाम दुर्ग निगम के स्वास्त अधिकारी गिरिश दिवान को ग्यापन सौपा इस अवसर पर भाजपा पार्षद दलने भी अपना सहयोग देते हुए सफाई कर्मचारियों के हित में खड़े नजर आया। आज दावा बोली है। इसने वी सफाई कर्मचारी आप लोग देख रहे हुए है। तो निगम ते मातर 6 अजर में मिलता है और काम करवा जाता है डबल यहां से रिश्चा लेकर जाएंगे फिर कंपोज जाएंगे इस पर बोस्री जाएंगे कंपोज में लेके जाते हैं पूरे साहर से 60 वरकर बोस्री जाता है लगबग लगबग 60 वरकर वो करमचारी जो निगम के लिए निगम के माधियम से वाड में रहता है वो वाड में काम नहीं करता है। अब बागी पूरा काम निगम खुल अपने खाज मनाने के लिए और वो कज़र चाटे में लगा लेती है। उससे दिक्कत यह है कि वाड में पूरी तरीके से ना सापसपाई हो नहीं पादी कज़रा नहीं उड़ पाता। और यह काम पॉलिशी है वो ड्यूटी लेते हैं चार बार की ड्यूटी लेते हैं मानने कंपोज बेचेंगे सफाई कराएंगे बिखसर तज़रा उड़ाएंगे और तनका एक मातर शेजार पर तनका देते हैं। दूद्रा कोई भी सफाई करमचारी अगर एक दिन की खुटी करता है तो दो दिन का पैसा कारते हैं। यह पैसा भी कार देते हैं और यहां तक अगर उसके घर से काम करने आता है उसको भी मना कर देते हैं। मैं अजीत वैद यहां पर स्वास परवारी है मिस्टर खोकर जी इनके पास कई बार गया सर मेरे वाड में सफाई करमचारी कम है। उनको दूसरे बार से सफाई करमचारी मेरे को लाकर देतो जब ट्रांसफर कर दो नहीं सुनते हैं। सिर्फ अपनी मनमानी करते हैं जैसा उनके मन में आता है वह ऐसा करते हैं। सब्सक्राइब करते हैं। प्रिगत एक बड़तों से हम दिगम कमिश्नर मदय को रमचारी के बंचित मांगों के विशाय में उनके आववत कराया जा रहा है। अब तब आईक्टमोदय जी के द्वारा किसी प्रकार करमचारी हित में कोई निरना ने है। अभी हाल में हमने साथ 6 2022 को निगम आवेदन ने मिगम कमिश्नर को आवेदन दिया हुआ था कि हमारी साथ कुत्री मांगे हैं। जिसको साथ दीवत के अंदर वीरा करन करके हमको अवगत कराया। परन्तु आज 21 तारिक हो गया। अभी तक हमारे पास निगम प्रशाषन कोई भी लेटर नहीं आया है। जिसके हम संतोर चला। और यह मांगे ऐसी भी नहीं थी कि हम साथन प्रशाषन से मांगे। यह मांग ऐसी थी जो निगम प्रशाषन खुद इस समस्क्या का निरकरन करता है। लेकिन निगम प्रशाषन को हम सिर्फ यहीं बोल सकते हैं कि अपना स्वार अभी बीच में हमने पास तारिक को पाच पाच दौजार 22 को है। उन रूप से काम बंद करने का निवेजन किया गया था। लेकिन कमिशर सापके द्वारा बैठाद बुलाया गया। और हमको कहा गया है कि हम दुरुग नगर निगम के एक सफ़ाई वयस्ता को देखते हुए एक्दम स्वतंत्र रूप से हम आपके साथ हुए। लेकिन हमको कही नकहीं सरविक्षान का जहसा दे करके उस दिन हमको बोला गया है कि हम आपका सयोग करेंगे आप अभीका जो फर्दाल है उसको निरस्त कर दीए हम बाद में आपका सहीयोग करें लेकिन कहीं न कहीं न कहीं निगम प्रशाशन भी चाहते हैं कि उनका काम बनता रहा है और जो निगम करम चारी है वो अधिकार के बनता है अब आगे आपरों किस तरह करूपनाएंगे हैं हम यह चाहते और इन्होंने कोरोना काल में जब कोई नहीं आ रहा था तो अपनी पूरी सेवाय दी है अभी मुख्त मुद्दा है कि एक दिन अफसेंट होता है तो दो दिन का नागा कटता है एक एप मामला है दूसरा मामला ये है कि जितने सफाई कर्मचारी है इनको वर्दी नहीं मिली है तीसरा मामला है मानावधिकार का उलंगन है कि महिला सफाई कर्मियों को 30 दिन पूरा काम करना पड़ता है जिससे इंका जीवन इस तर और नीचे जाता है इनको सब्ता में एक दिन चुट्टी दी जाए ये इन मांगों को लेकर हमाए हैं 23 महने का प्याप नहीं मिला है और तो इस मांग को लेकर सफाई कर्मिय आये हैं और भारती जन्ता पार्शत्दर उनके समर्थन में आई है या मांग पूरी नहीं होगी तो एक हपते बाद सहर में व्यापक और उग्र आंदोलन होगा और इन गरीबों की हक के लिए लड़ाई हम लगा तार लड़ेंगे कर्मियों ने अपना आक्रोश व्यक्त किया है देखना लाजमी होगा कि इनके इस आक्रोश का और सौपे गए ग्यापन का असर कब तक हो पाता है ग्रेंड एसियन नियूस के लिए दुरुख से नसीम फारुकी की रिपोर्ट